नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। यह हमारा खास कार्यक्रम है FitHainToHitHain, जिसमें आज हम बात करेंगे डिप्रेशन के बारे में। जिस तरह से हम लोगों का लाइफ स्टाइल ख़राब होता जा रहा है, इसका सीधे तौर पर असर हमारे शरीर पर पड़ रहा है और हमारे दिमाग पर पड़ रहा है, जिसके वजह से हम मानसिक रोगी के शिकार होते जा रहे हैं। इस विषय पर हम विस्तार से बातचीत करने के लिए आए हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर तनु सिंह, जो बताएंगे कि कैसे योग और अच्छे आहार के आधार पर आप डिप्रेशन जैसी जो समस्या है उससे निजात पा सकते हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका Prabhasakshi में।
Thank you so much for inviting me. आज के समय में डिप्रेशन एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम बन गई है। आज से 15 या 20 इयर्स पहले की बात करें तो लोगों को इस वर्ड के बारे में पता भी नहीं था, लेकिन अगर आप आज एक छोटे बच्चे से या घर में कार्य करने वाली महिला से या किसी से भी, किसी बिजनेसमैन से या किसी बूढ़े व्यक्ति से पूछ लें तो वो हमेशा यही कहेंगे कि मुझे डिप्रेशन का प्रॉब्लम है। या कई बारी लोग इस प्रॉब्लम को एक्सप्लेन नहीं कर पाते, इस प्रॉब्लम को समझ नहीं पाते, लेकिन फिर भी वो इस प्रॉब्लम से ग्रस्त हो रहे होते हैं। उन, वो, उनको पता नहीं होता कि वो क्यों इतने नकारात्मक हो गए हैं, क्यों उनकी जीवन में उत्साह, उमंग, जिसे हम बोलते थे ना एक विल पावर होती थी, कुछ करने की शक्ति होती थी। आप छोटे बच्चों को भी दीजिए, देखिए, उनमें वो बात नहीं है कि हाँ मुझे कुछ करना है, मुझे आगे बढ़ना है। तो कहीं ना कहीं ये एक डिप्रेशन का ही कारण है। जो किसी को हम लेथार्जिक बोलते हैं, मे बी वो लेथार्जिक नहीं है, वो एक डिप्रेशन का कारण है। इसमें डिप्रेशन में कुछ शारीरिक कारण हो सकते हैं, मानसिक, सोशल कारण हो सकते हैं, इमोशनल कारण भी हो सकते हैं। अगर हम शारीरिक उसके बारे में बात करें तो शारीरिक रूप से अगर मान लीजिए कि हमारी बॉडी ओवर स्टिफ हो, हो गई है तो वो कहीं ना कहीं डिप्रेशन का कारण हो सकता है। अब इसको, इससे निजात कैसे पाया जाए, इससे छुटकारा कैसे पाया जाए? जो शारीरिक अगर हमको डिप्रेशन हो रहा है, शारीरिक रूप से हम उसको फील कर रहे हैं, तो हमें ये समझना चाहिए कि क्या न्यूट्रिएंट वैल्यू हमारे शरीर में कम या ज़्यादा हो रही हैं। अगर हमारे शरीर में बी ट्वेल्व कम है या हमारे शरीर में आयरन की कमी है या हमारे शरीर में विटामिन ई की कमी है, तो कहीं ना कहीं वो व्यक्ति को डिप्रेशन या कोई भी जो छोटी मोटी सर्कमस्टेंसेस हो सकती हैं वो उससे निकल नहीं पाता। तो अपनी डाइट में अगर हम विटामिन्स को, कुछ मल्टीविटामिन्स को बढ़ा दें तो हम इस प्रॉब्लम को छुटकारा पा सकते हैं। और दूसरा, अगर किसी को थायराइड प्रॉब्लम है, थायराइड होने से भी ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है। थायराइड का अपने आप में कोई वो नहीं है, लेकिन उसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, कहीं ना कहीं डिप्रेशन उसका बहुत बड़ा कारण है। और जैसे विमेंस में पीसीओएस है, पीसीओडी है, मेंस्ट्रुएशन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, उसके अप डाउन होने से, उसमें जो हार्मोन्स का अप एंड डाउन होता है, उससे भी डिप्रेशन, उससे भी बहुत ज़्यादा डिप्रेशन बल्कि आजकल देखा जा रहा है। पंद्रह साल किसी भी उम्र को की बच्चियों को देख लीजिए तो ये कहीं ना कहीं डिप्रेशन का कारण है। दूसरा हमारा आ जाता है मानसिक कारण। देखिए, मानसिक कारण में पहले हम अपने बुज़ुर्गों से बात किया करते थे, सलाह लिया करते थे, उनसे पूछते थे कि इसको हम कैसे करें। आजकल के युग में इंटरनेट सब कुछ हो गया, हम अपने बड़ों से पूछते नहीं कि ये मेरी प्रॉब्लम है, आप मुझे इसके बारे में बताइए। बच्चे भी बड़े भी गूगल चलाते हैं और समझते हैं कि गूगल से सब कुछ, लेकिन गूगल वो आपको भावनात्मक तरीके से कैसे समझाएगा? कहीं ना कहीं वो जो वैल्यू होती है, हम एक दूसरे से बात करते हैं, फिर एक बात से और बात निकल कर आती है, तो कहीं ना कहीं जो मानसिक अकेलापन है वो बहुत बड़ा कारण है। हम सोचते हैं कि हम सभी अपने आप कर लेंगे, ऐसा नहीं होता। हमें तजुर्बा चाहिए, बड़ों से बात करनी से हम हमारा रिलैक्स होता है हम।
होता है। जी।
और फिर तीसरा आता है देखिए सोशल कारण। सोशल कारण में मैं इंटरनेट को कहीं ना कहीं इसमें हम ठीक है, इंटरनेट बहुत ज़रूरी है, लेकिन इंटरनेट की वजह से जो एक कंपटीशन की भावना आ गई है, और इंटरनेट की वजह से या वैसे भी बोलिए कि एक मैं सबसे अलग दिखना चाहता हूँ कि जो भाव है आजकल के बच्चों में कि मैं डिफरेंट, आप किसी के पास भी चले जाइए, मैं तो डिफरेंट काम करना चाहता हूँ। वो जो डिफरेंट काम करना है और वो जो कंपटीशन है, देखिए कंपटीशन जो पेरेंट्स होते हैं वो कहते हैं कि नाइन्टी परसेंट तो आने ही चाहिए। वहाँ बच्चे को डिप्रेशन, और बच्चा नहीं लाया तो पेरेंट्स को डिप्रेशन। हमने एक सोशल वो बना लिया है, नेटवर्क बना लिया है कि परफेक्ट होना हर चीज़ में। ऐसा नहीं हो सकता। You can not have it all, आप हर चीज़ नहीं ले सकते। तो हमें ये खुद समझना होगा और आगे अपने बच्चों को भी समझाना होगा, जिस चीज़ में आप परफेक्ट हैं आप वही कीजिए।
अब इसमें योग कैसे हेल्पफुल कर सकता है? देखिए, योग ही मैं बोलूँगी कि एकमात्र ऐसा साधन है जो डिप्रेशन को कम कर सकता है। और दूसरा, अगर हम अपने डाइट में देखिए, अपने डाइट में अगर हम अश्वगंधा, कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं जो हमेशा से पाँच हज़ार साल से हमारे को कहीं ना कहीं हेल्प करती आई हैं, तो अपनी डाइट में आप अश्वगंधा डाल सकते हैं, ब्रह्मी का यूज़ अधिक से अधिक कर सकते हैं अगर किसी को डिप्रेशन है।
ओके।
आप जिंजर टी बनाकर पी सकते हैं। मूड स्विंग्स होते हैं किसी को तो आप इस तरह के कोई टॉनिक्स ले सकते हैं। सो, ये आपकी बॉडी को फ़िल्टर करते हैं, डिटॉक्स करते हैं, और जहाँ बॉडी डिटॉक्स होती है वहाँ माइंड भी डिटॉक्स होता है। फिर इसके बाद सबसे सबसे सही तरीका है आसन करना। कोई भी आसन कीजिए आप, एक अगर आपको डिप्रेशन लग रहा है, अगर आपको लगता है कि हाँ मेरे साथ कुछ भावनात्मक रूप से मेरी बॉडी में कुछ अप एंड डाउन्स हैं, आप छोटे से किसी की बात अगर आपको बहुत जल्दी चुभ रही है या आप उसको फेस नहीं कर पा रहे या आपका माइंड कॉन्टीन्यूसली रिपीटेशन किए जा रहा है, एक बात को बार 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 सोचे जा रहा है, तो वो कहीं ना कहीं एक डिप्रेशन का सिंबल है। अगर आप अपने जीवन में योगाभ्यास करते हैं, योगाभ्यास में अगर आप आसन उठा लीजिए तो आसन का एक जितना आप स्ट्रेच कर सकते हैं, जिस आसन में, अब आप कहेंगे कौन से आसन करने चाहिए वो भी हम बताएंगे, लेकिन जिस भी आसन में आपको पूरा स्ट्रेच मिलता है, स्ट्रेच मतलब आपको जैसे एक ताड़ आसन है, त्रियक ताड़ासन है, भुजंग आसन, धनुरासन, जिन आसनों में पूरे शरीर का खिंचाव मिलता है तो वो फिजिकल, मेंटल, इमोशनल जो हमारे स्ट्रेस होते हैं उनको निकालता है, और जब यही सब निकल जाएंगे तो डिप्रेशन अपने आप निकल जाएगा। एक बोला भी गया है, do stretch and remove stress.
Okay.
जितना आप, ये बहुत लॉजिकल है, हम अपना जो फिजिकल स्ट्रेस होता है हम अपने लोअर बैक में स्टोर करते हैं, ये बहुत ही डीप उसमें है। मेंटल स्ट्रेस जितना होता है हम अपने मिडिल बैक में क्योर करते हैं। आप देख लीजिएगा जिसको भी मेंटल स्ट्रेस ज़्यादा रहता है उसका मिडिल बैक हमेशा टायर्ड रहेगा एंड द पॉस्चर ऐसे नीचे की तरफ रहेगा। आपके किसी रूम में किसी ने एंटर किया, आप उसके पॉस्चर से दिखा देंगे कि ये उत्साह से बड़ा हुआ आदमी आया है या ऐसे झुका हुआ हाँ कर लूँगा, ऐसे करके कोई व्यक्ति अगर आपके रूम में एंटर करता है तो आप बता देंगे अरे ये तो थक खुद ही मतलब ऐसा है। तो आपका पॉस्चर बहुत कुछ बोल जाता है कि आपका दिनचर्या, आपका लाइफस्टाइल कैसा है। तो जितना भी अगर आप स्ट्रेचिंग करते हैं, योगा अभ्यास से जितनी स्ट्रेचिंग करते हैं वो आप और किसी एक्सरसाइज से नहीं ले सकते। जितना स्ट्रेच करते हैं उतना आप डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम को डेफिनेटली गारंटी के साथ आप उसको रिमूव करते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज जोड़ देते हैं, ब्रीदिंग एक्सरसाइज जब प्राणायाम भी बोलते हैं जिसको, Pranayama is the one of the best exercises to do in depression condition. आपने देखा होगा जैसे ही कोई आपके, आपको मिलने आया तो व्यक्ति बहुत ही नहीं मैं गुस्से में है या बहुत ही हाइपर हुआ हुआ है, तो हम लोग शुरू से क्या बोलते थे, बैठो, पानी पियो, take a deep breath, then let me know कि क्या कंडीशन थी। टेक अ डीप ब्रेथ बहुत बड़ा लॉजिक है। अगर किसी व्यक्ति को डिप्रेशन है तो सबसे पहले अपने जीवन में डीप ब्रीदिंग शुरू कर देनी चाहिए उसको। डीप मतलब गहरा लंबा सांस अंदर लेना, फिर उसको रोकना, फिर उसको छोड़ना। इसको आप कहीं भी किसी भी स्थिति में कर सकते हैं। बस बेस्ट इज़ जो आलती पालती हम लगा कर बैठते थे जिस कंडीशन में, उसमें कर सकते हैं। वो नहीं है तो आप अपनी जगह पर सीधे बैठ कर, आप अपने ऑफिस में हैं, आप गाड़ी में हैं, ट्रेवल कर रहे हैं, कहीं पर भी हैं, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज जो डिप्रेशन को रिमूव करती है वो और कोई एक्सरसाइज नहीं कर सकती। डीप ब्रीदिंग के लिए आप इसमें नाड़ी शोधन प्राणायाम भी कर सकते हैं। और मैं आपको यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल टेक्निक जो आपको मेडिटेशन में भी काम आएगी, क्योंकि मेडिटेशन और प्राणायाम का बहुत ही सुंदर कॉम्बिनेशन है। जिसने प्राणायाम नहीं किया वो मेडिटेशन उसका नहीं होगा। लोग ऐसे बैठ जाएं और बोले कि मैं मेडिटेशन करता हूँ, ईजी नहीं है वो। लेकिन अगर आपने प्राणायाम ब्रीदिंग पे अपना कंट्रोल करना शुरू कर दिया तो आप और चीज़ों के ऊपर भी कंट्रोल कर लेंगे। ब्रीदिंग एक्सरसाइज से जो नकारात्मक शक्ति होती है, नकारात्मक ऊर्जा होती है, उसको आप रिमूव कर सकते हो। सात्विकता हम बोलते हैं, सात्विक, राजसी, तामसिक, तीन तरीके के लोग होते हैं। जो ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करते हैं लोग, वो अपने जीवन में राजसी भी रखते हैं, लेकिन और तामसिक से सात्विक की तरफ, हाँ जी, सात्विक की तरफ आते हैं।
आते हैं।
और जो व्यक्ति सात्विक होगा उसको डिप्रेशन का पता ही नहीं होगा कि वो डिप्रेशन, उसको डेफिनेशन ही नहीं पता होगी कि वो डिप्रेशन होता क्या है, उसने कभी फेस ही नहीं किया होगा। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज जैसे जैसे आप करते जाएंगे, आप इवन मैं तो ये कहूँगी कि अगर आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज को, जैसे हम फर्स्ट एड बोलते हैं ना, अगर आपको लग रहा है कि हाँ डिप्रेशन जैसा कुछ अगर आपको इशू हो रहा है, तो आप उसी वक्त आप, आप मेरे साथ यहाँ बैठी हैं, आप या मैं या कोई भी, अगर हमको कुछ भी लग रहा है तो आंख बंद करके सिर्फ और सिर्फ तीन minute deep inhale deep exhale कर लीजिए। और अगर आपका ध्यान इधर उधर भटकता है तो अपना इंडेक्स फिंगर को अपने आईब्रो सेंटर में रख लीजिए। ये आज्ञा चक्र होता है, इससे आपका माइंड एकदम सेंट्रलाइज हो जाएगा।
देखिए, आजकल के समय में डिप्रेशन का एक और, एक समय में सौ चीज़ें सोचना, एक जन कंप्यूटर भी कर रहा है, वहाँ से व्हाट्सएप भी चेक कर रहा है और वहाँ से थोड़ा सर्च भी कर रहा है, स्टडी भी कर रहा है। क्या हो गया है, हमारी बॉडी के अंदर जो वात, वात पित्त कफ तीन चीज़ें होती हैं, वात को हमने इतना अपने लाइफस्टाइल में प्रबल कर लिया है कि उसके कारण से हमें डिप्रेशन हो रहा है। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज किसी भी समय किसी भी स्थिति में आप normal breathing exercise, deep inhale deep exhale, और इससे भी अगर आप एडवांस जाना चाहते हैं तो उज्जयी ब्रेथ बोलते हैं। उज्जयी ब्रेथ जैसे माँ का साउंड, जैसे भंवरे की आवाज़ होती है ना, आपको बस आंख बंद करके ये भंवरे की आवाज़ अंदर फील करना है, उस साउंड को क्रिएट करना है। I hope आज आप और मैं अपने दर्शकों को ये करके दिखा भी सकते हैं कि आपको कैसे करना है।
चाहूँगी आप एक बार बताएँ कि कैसे कर सकते हैं इसे।
ज़रूर, देखिए डीप इनहेल डीप एक्सहेल तो आप ऐसे सीधा बैठ सकते हैं और कुछ यहाँ पर इंडेक्स फिंगर को टच करके आप ऐसे डीप इनहेल, जितनी आपकी कैपेसिटी है, जितना आप लंबा ले सकते हैं आपको उतना लेना है। इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि इतना ही लंबा होना चाहिए और इतना ही वो, जितनी जिसकी कैपेसिटी है अपनी कैपेसिटी के अनुसार आप कर सकते हैं। और दूसरा हमने बात की भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम wonderful pranayama to like hormones जो हमारे हिल जाते हैं उनको बैलेंस करता है, हमारे थायराइड ग्लैंड का वर्क प्रॉपर करता है, हमारा विशुद्धि चक्र जो हमारे नेक के पीछे होता है उसको बैलेंस करता है, और हमारा जो बॉडी माइंड का कॉम्बिनेशन जो इसमें कंपन होती है ना, वो पूरा ब्रेन तक जाती है। तो ब्रेन के जो पॉजिटिव सेल्स होते हैं उसको एक्टिव करता है।
ओके।
तो एक बारी अगर हम इसका प्रयास करें फिर आई थिंक आपके दर्शकों को समझ आ जाएगा।
बिल्कुल मैम, श्योर।
इसके लिए हमें सीधे बैठना है और अगर आप आंखें बंद कर सकते हैं तो इसमें आंखें बंद कर लीजिए।
जी, जी। जी।
प्रेफर है कि आंखें बंद करने से हमारा ध्यान एक जगह पर लग जाता है।
ठीक है मैम, एक बारी हम लोग इसको करके देखते हैं।
ज़रूर। आपको सीधे बैठना है, आंखें बंद, चेहरे पर बिल्कुल शांत भाव, गहरा लंबा श्वास लें और धीरे से श्वास को छोड़ें। भ्रामरी प्राणायाम के लिए गहरा लंबा श्वास और म की ध्वनि के साथ।
एक बारी और। लास्ट। रिलैक्स। धीरे से आंखों को खोल लीजिए। आप इसको फर्स्ट एड के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको लग रहा है कि आपको कुछ ऐसा इशू हो रहा है तो आप, मैं आपको बोल रही हूँ कि आप अभी के अभी 21 बार इसका प्रयास कर लीजिए। 21 बार तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन you know sometime we need to do extra. 21 बार इसको कर लीजिए और आप फिर देखिए कि आपकी बॉडी में, आपके माइंड में क्या चेंज आता है। और अगर रेगुलर इसका अभ्यास करना चाहते हैं तो पाँच से सात बारी आइडियल ठीक है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि डिप्रेशन थोड़ा ज़्यादा हो रहा है या आपकी मानसिक स्थिति में कुछ अप एंड डाउन हो रहा है या आपके जीवन में ही कोई उतार चढ़ाव हो रहा है जिससे आप उतर निकलना चाहते हैं, कोई नकारात्मक स्थिति आ गई है या फिजिकल स्ट्रेस आ गया है या आपके एग्जाम्स टाइम्स है कि लग रहा है कि कुछ आ, मेरे बॉडी के साथ, मेरे माइंड के साथ चेंज हो रहा है, कुछ ज़्यादा हो रहा है, तो आप इसका अभ्यास करके देखिए।
चेंज हो रहा
ये आप स्टूडेंट्स हों या आप घर में ऑफिस में हों, तो यहाँ नहीं, आप पूरे यूरोप में इसका अभ्यास किया जा रहा है, पूरे
तो इसे दिन में कितनी बार करें ऐसा?
देखिए, हर नियम सबके लिए अलग-अलग होता है। जैसे मैंने कहा कि अगर आपको ज़्यादा फील हो रहा है कि आपकी ये स्थिति थोड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है, तो आप प्लीज़ इसको 21 बार तो ज़रूर कीजिए। 21 बार नहीं कर सकते और जस्ट आप इसको मेंटेन करना चाहते हैं तो दिन में दो बार पाँच से सात राउंड करके देखिए, आपको बहुत ही इसकी जो वाइब्रेशंस है ना, वो हमारे सारे सिस्टम्स को बैलेंस करती है।
ओके।
हमारे पूरा ईड़ा, पिंगलना, सुषुम्ना जो हमारी तीन मुख्य नाड़ियाँ हैं, जो बैकबोन से होते हुए हमारे बॉडी माइंड को कंट्रोल करती हैं, उसके लिए।
जी।
और इसके बाद अगर हम कुछ मंत्रों का उच्चारण कर लेते हैं, और अगर आपको कोई मंत्र नहीं भी आता तो आप कुछ टाइम आप गायत्री मंत्र कर सकते हैं, और गायत्री मंत्र भी नहीं आता तो ओम की ध्वनि का लंबा उच्चारण बहुत ही फ़ायदेमंद है डिप्रेशन को दूर करने के लिए। तो इसमें थोड़ा सा डाइट है। डाइट में अगर आप अश्वगंधा, जैसे मैंने बोला, अश्वगंधा ले सकते हैं, ब्रह्मी ले सकते हैं, शतावर एक बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छी जड़ी बूटी है, और एक मेधावटी आती है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं।
अपने डाइट में विटामिन ई को बढ़ाकर देखिए, डेफिनेटली आपको डिप्रेशन और ये जो प्रॉब्लम लग रहा है वो थोड़ा कम होगा।
मैम जैसे आपने बताया मानसिक, इमोशनल, सोशल कारण डिप्रेशन के, मुझे मतलब अगर मैं अपने स्तर पर एक कुछ चीज़ें जो फ़ील करती हूँ मैं आपसे बताना चाहूँगी। हम बस जैसे जॉब, घर, घर जॉब, इन्हीं में फंस जाते हैं, हम अपनी ज़िंदगी को ना समझ पा रहे हैं और ना, और कुछ वक्त बाद हमें ये चीज़ बोर लगने लगती है और फिर हम परेशान होते हैं। तो क्या मतलब इन सब चीज़ों को कैसे रिलेट कर सकते हैं? फिर लगता है कि आखिर हम अपने जीवन में क्या कर रहे हैं, तो हम अपनी ज़िंदगी को कैसे समझें कि हम किस चीज़ के लिए बने हैं?
देखिए, ये तो एजुकेशन सिस्टम ही है, ठीक है, हम इतनी दूर तक बहुत समय लग जाएगा।
जी। बिल्कुल।
हमारा एजुकेशन सिस्टम हमारे नैतिक जो हमारा होता है ना व्यवहार एक दूसरे से कैसे करें, और सरकमस्टेंसेस आ गए, कुछ प्रॉब्लम्स आ गई। आपने कितने बच्चों को देखा है कि छोटी-छोटी बातों पर you know इतने बड़े और अनोइंग स्टेप उठा लेते हैं, छोटी सी बात कहते हैं घर से, आई I mean mean, उसको एक्सप्लेन नहीं करना चाहिए तो, बट किस तरीके के वो कदम, क्या है कि हम अपने बच्चों को ना एक स्टडी तो दे रहे हैं, अच्छे डॉक्टर निकल के आ रहे हैं, अच्छी इंजीनियर्स हम सब दे रहे हैं, कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी में वो जो मॉरल एजुकेशन और जो व्यवहार रहता था ना, देखिए जब तक मैं बड़ों से बात नहीं करूँगी या बड़े मुझे समझाएंगे नहीं, मैं अपने बच्चों को नहीं समझाऊंगी तो कैसे होगा।
स्टेप उठा लेते हैं, जी।
सिर्फ गूगल के थ्रू जी लाइफ नहीं चलती है। अगर आपको कुछ ये सब डिप्रेशन, ये जो बहुत आ, हमारी सोसाइटी में घर करता जा रहा है, तो हमें ये सम, लाइफ को बैलेंस करना सबसे ज़रूरी है।
बिल्कुल।
बैलेंस, मॉरल वैल्यूज़ होनी चाहिए और बैलेंस होना चाहिए। और हमें देखिए पारिवारिक जीवन से तो हम स्ट्रेंथ होता है हमारे कल्चर में, सभी कल्चर में जो परिवार है एक स्ट्रेंथ है, तो हमें शेयर करना चाहिए, हमें बच्चों से बात करनी चाहिए कि अरे हो गया हो गया, आगे बढ़ेंगे, आगे करेंगे, कुछ पॉजिटिव एटीट्यूड।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और पॉजिटिव एटीट्यूड योग से बहुत ही आसानी से बच्चों में लाया जा सकता है। तो लाइफ के प्रति नकारात्मकता को हटा दीजिए और जिसको पॉजिटिव इंथुजियास्ट है, हाँ मैं कर सकता हूँ, कोई बात नहीं, हमें होना चाहिए हार जीत, पास फेल जो जिसको बोलते हैं, सब पार्ट ऑफ लाइफ। ये सिखाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये नहीं समझाएंगे, वो मॉरल एजुकेशन जिसको बोलते हैं ना, मॉरल कि हमें आ, किस तरीके से जीवन को लेना है, किस तरीके से अप्स एंड डाउन्स जो आपके जीवन में आ रहे हैं उसको लेना है, वो नहीं सिखाएंगे तो ये प्रॉब्लम का भी कोई हल नहीं है। अगर इन चीज़ों को समझ गए और हमने आगे बच्चों को ये चीज़ें समझा दी तो डेफिनेटली ये जल्दी ही हमारे यहाँ से आउट हो जाएगा।
कुल मिलाकर ऐसा कह सकते हैं कि जो हमने एक बंद कमरे में दुनिया से दोस्ती कर ली है, हमें दुनिया से दोस्ती ना करके अपने घर वालों से पहले दोस्ती करनी चाहिए, अपने बड़े बुजुर्गों के साथ रहना चाहिए, ऐसा मतलब।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हमें फ्यूचर में नहीं जाना, देखिए हमें थोड़ा सा चीज़ों को, इवन अगर आप डाइट को समझना चाहते हैं, आप कितने बड़े डाइटिशियन हैं, कोई भी हैं, हमें फ्यूचर में नहीं जाना, हमें पास्ट में जाना है। अब देखिए फिर से हमारा चलन आ गया कि वही मक्की, पहले बीच में कॉर्नफ्लेक्स और ये सब आ गया था, अब फिर से वही आ गया कि गुड़ होना चाहिए, हेल्दी डाइट, गुड़ होना चाहिए, ऐसे समय में मीठा खाना चाहिए, ऐसा।
हेल्दी डाइट।
तो हमें अपने कहते हैं ना वो धरातल से चिपके रहना चाहिए और विंग्स होने चाहिए हमारे।
हाँ जी, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
वो आई थिंक मैं उस बात से बहुत एग्री करती हूँ कि हमारी जो रूट होती हैं, जड़ें होती हैं, वो कहीं ना कहीं हमें स्ट्रेंथ देती है, हमें वीक नहीं करती और हमें उसके ऊपर ना प्राउड करना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल मैम, बहुत अ, कम शब्दों में आपने बहुत सारी बातें बता दी और मैं होप करती हूँ कि जो भी इस समस्या से जूझ रहे हैं या फिर अगर उनको फील ही हो रहा है कि ये समस्या उनको है तो योग और अच्छा आहार ज़रूर लें।
बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम आपका Prabhasakshi से जुड़ने के लिए।
Thank you so much. Thank you so much, thank you for inviting me. Thank you.
तो डॉक्टर तनु सिंह ने बताया कि कैसे आप एक अच्छा आहार लेके और एक आ, मतलब अपने दिनचर्या को अच्छा बना के योग के माध्यम से और एक अच्छी लाइफ स्टाइल जी सकते हैं जिसमें आपको डिप्रेशन नहीं होगा। उन्होंने बताया कि कैसे आप अपनी बॉडी को स्ट्रेच करके अपने जो स्ट्रेस को है वो रिलीफ कर सकते हैं। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए और देश दुनिया को तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।